Hello everyone, welcome to Success with Rai Academy. Current affairs current affairs में आज हम 14 मई 2020 के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और इसमें उन्हीं क्वेश्चंस को लिया गया है जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हर क्वेश्चन के साथ आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी बताए जाएँगे जिसे आपको नोट करते हुए चलना है और वीडियो के लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स के माध्यम से देना होगा। इस वीडियो का PDF लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और हमारे Telegram channel Success with Rai Academy से मिल जाएगा, आप उसे वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और जो लोग हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं वो इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक और शेयर कर दीजिएगा। अब चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के सचिव का पदभार किसने संभाला है? इसका राइट आंसर होगा फर्स्ट ऑप्शन इंदु शेखर चतुर्वेदी ने। इंदु शेखर चतुर्वेदी ने नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय में सचिव का पदभार संभाल लिया है। चतुर्वेदी झारखंड कैडर के उन्नीस सौ सत्तासी बैच के आईएएस अधिकारी हैं। उन्होंने आनंद कुमार का स्थान लिया है। आनंद कुमार सांस्कृतिक मंत्रालय में सचिव बनाए गए हैं। एम एन आर ई सचिव बनने से पहले इंदु शेखर चतुर्वेदी झारखंड सरकार में जलवायु परिवर्तन विभाग, पर्यावरण और वन मंत्रालय में अतिरिक्त मुख्य सचिव और अतिरिक्त सचिव थे। वह झारखंड सरकार और केंद्र सरकार में विभिन्न पदों पर कार्य कर चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। मनमीत सिंह वालिया का अट्ठावन वर्ष की आयु में निधन हो गया। वे किस खेल से संबंधित थे? इसका राइट आंसर होगा थर्ड ऑप्शन टेबल टेनिस। वे पिछले लगभग दो साल से ए एल एस यानी एमियोट्रोफिक लेटरल स्क्लेरोसिस से पीड़ित थे। इस बीमारी में मांसपेशियाँ कमजोर हो जाती हैं और शरीर की मूवमेंट पर असर पड़ता है। मनमीत सिंह अट्ठावन साल के थे। मनमीत सिंह साल 1980 के दशक के सबसे शानदार खिलाड़ियों में से एक थे और साल उन्नीस सौ नवासी में हैदराबाद में पुरुष एकल फाइनल में एस श्रीराम को हराकर राष्ट्रीय चैंपियन बने थे। वे साल 1981 से लगातार चार साल राष्ट्रीय चैंपियनशिप के फाइनल में भी पहुँचे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश में रविंद्रनाथ टैगोर की एक सौ उनसठवीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य में तेल अवीव की सड़क का नाम बदलकर टैगोर स्ट्रीट किया गया है? इसका राइट आंसर होगा फर्स्ट ऑप्शन इजराइल।
इजराइल ने रविन्द्रनाथ टैगोर के एक जन्म जयंती के मौके पर अपनी एक सड़क को उनका नाम दिया है। टैगोर के एक जन्म जयंती के मौके पर उन्हें सम्मान देने के तौर पर इजराइल ने ऐसा किया है। वे विश्व विख्यात कवि साहित्य, साहित्यकार, दार्शनिक और भारतीय साहित्य के नोबेल पुरस्कार विजेता हैं। वे एशिया के प्रथम नोबेल पुरस्कार सम्मानित व्यक्ति हैं। वे एकमात्र कवि हैं जिनकी दो रचनाएँ दो देशों का राष्ट्रगान बनी। भारत का राष्ट्रगान जनगण मन और बांग्लादेश का राष्ट्रीय गान आमार सोनार बांग्ला गुरुदेव की ही रचनाएँ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन के अनुसार देश में कोविड, यहाँ पर कोविड क्षमता, जो जाँच क्षमता है, बढ़ाकर कितने लाख परीक्षण प्रतिदिन हुई है? यहाँ में स्प्रिंट हो गया है। इसका राइट आंसर होगा फ़र्स्ट ऑप्शन एक लाख। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा कि जाँच करने की क्षमता बढ़ाकर प्रतिदिन एक लाख कर दी गई है और इसमें तीन सरकारी और एक निजी प्रयोगशालाएँ शामिल हैं। उन्होंने कहा कि अभी तक कोविड 19 के कुल सत्रह हजार सत्रह लाख बासठ हजार आठ सौ चालीस जाँच की जा चुकी है। उन्होंने कहा कि केंद्र, राज्य और संघ शासित प्रदेशों की सरकारें एक साथ मिलकर कोरोना वायरस का मुकाबला कर रही हैं और इससे हम आश्वस्त हैं कि देश कोविड 19 के कारण उपजी किसी भी परिस्थिति से मुकाबला करने में सक्षम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री द्वारा 12 मई को कितने लाख करोड़ रुपए के आर्थिक पैकेज की घोषणा की गई है? इसका राइट आंसर होगा फोर्थ ऑप्शन 20 लाख करोड़ रुपए की। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि यह आर्थिक पैकेज आत्मनिर्भर भारत अभियान की अहम कड़ी के तौर पर काम करेगा। 20 लाख करोड़ रुपए का यह पैकेज भारत की जीडीपी का करीब 10 फ़ीसदी हिस्सा है। कहा जा रहा है कि इसके ज़रिए देश के विभिन्न वर्गों और आर्थिक कड़ियों को जोड़ने में बल मिलेगा। 20 लाख करोड़ रुपए के पैकेज की घोषणा के बाद भारत दुनिया के उन चुनिंदा देशों की सूची में शामिल हो गया है जिसने जीडीपी का बड़ा हिस्सा दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वंदे भारत अभियान का दूसरा चरण 16 मई से किस तारीख तक चलेगा? इसका राइट आंसर होगा थर्ड ऑप्शन 22 मई। कोरोना वायरस वैश्विक महामारी के चलते देश से बाहर विदेशों में फंसे भारतीयों को वंदे भारत मिशन के तहत वापस लाया जा रहा है। इस मिशन का दूसरा चरण 16 मई से 22 मई तक चलेगा। इसके तहत 31 देशों में फंसे भारतीयों को लाया जाएगा। इस दौरान एक सौ उनचास उड़ानों का संचालन किया जा सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस हवाई अड्डे ने भारत और मध्य एशिया के सर्वश्रेष्ठ क्षेत्रीय हवाई अड्डे का खिताब जीता है? इसका राइट आंसर होगा फ़र्स्ट ऑप्शन, बेंगलुरु हवाई अड्डा। बेंगलुरु के केम्पेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को ग्राहकों की पसंद पर भारत और मध्य एशिया का सर्वश्रेष्ठ क्षेत्रीय हवाई अड्डा चुना गया है। 2020 वर्ल्ड एयरपोर्ट अवार्ड्स में चार साल में तीन बार बेंगलुरु हवाई अड्डे को यह सम्मान मिल चुका है। बेंगलुरु हवाई अड्डे का परिचालन बेंगलोर इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड करती है। इस सर्वेक्षण में 550 से अधिक हवाई अड्डे शामिल होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने लोगों के श्वसन स्वास्थ्य के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए प्राणवायु कार्यक्रम शुरू किया है? इसका राइट आंसर होगा third option, Karnataka. Bengaluru city corporation ने लोगों के श्वसन स्वास्थ्य के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए हाल ही में प्राणवायु कार्यक्रम शुरू किया है। गंभीर तीव्र श्वसन बीमारी के कारण देश में कई मौतें हुई हैं। विशेष रूप से कोविड 19 के कारण हाइपोक्सिया होता है। गंभीर तीव्र श्वसन बीमारी के कारण देश में कई मौतें हुई हैं। विशेष रूप से कोविड 19 के कारण हाइपोक्सिया होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोविड 19 के कारण देश भर में लागू किए गए लॉकडाउन के मद्देनजर गांधी शांति पुरस्कार 2020 के लिए नामांकन की अंतिम तिथि कब तक बढ़ा दी गई है? इसका राइट आंसर होगा सेकंड ऑप्शन 15 जून 2020 तक। इससे पूर्व वर्ष 2020 के लिए नामांकन प्राप्त करने की अंतिम तिथि 30 अप्रैल 2020 की थी। उल्लेखनीय है कि यह पुरस्कार अहिंसा और अन्य गांधीवादी तरीकों के माध्यम से लाए गए सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक परिवर्तन के लिए प्रदान किया जाता है। प्रत्येक वर्ष प्रदान किए जाने वाले इस पुरस्कार के साथ एक करोड़ रुपए की राशि और एक प्रशस्ति पत्र प्रदान किया जाता है। इस पुरस्कार की शुरुआत वर्ष उन्नीस में की गई थी और तब से यह अनवरत प्रदान किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार की प्रमुख सामाजिक सुरक्षा योजना अटल पेंशन योजना में कित, अटल पेंशन योजना ने कितने साल पूरे किए हैं? इसका राइट आंसर होगा फोर्थ ऑप्शन पाँच साल। इस योजना की शुरुआत 9 मई 2015 को की गई थी। यह योजना विशेष रूप से असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों पर केंद्रित है। अटल पेंशन योजना में शामिल होने के लिए न्यूनतम आयु 18 वर्ष और अधिकतम आयु 40 वर्ष निर्धारित की गई है। इस योजना के तहत अब तक 2.23 करोड़ श्रमिकों को पेंशन के दायरे में लाया जा चुका है और यह योजना भारत की तेज़ी से बढ़ती हुई जनसंख्या चुनौतियों के समाधान के लिए अभी भी प्रासंगिक है।
अब आज का क्वेश्चन जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स के माध्यम से देना है। क्वेश्चन है, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस हैं 10 मई, 11 मई, 12 मई या फिर 13 मई। तो ये आज के यानी 14 मई 2020 के Current Affairs के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आप प्रैक्टिस के लिए इस वीडियो का PDF लिंक हमारे Telegram channel success with Rai academy से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर उसको अपने पास नोट्स के तौर पर सुरक्षित रख सकते हैं। और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।